शिखा ये वाकई में चोकाने वाली खबर है और बहुत ही इसकी चोकाने वाली खबर है कि बहुत ही खुशमिजाज और नेक रिल इन्सान के तोर पर विवेक धाकर को जाना जाता रहा और ये जो खबर आई है ये अपने आप में पूरे प्रदेश की राज़तिती को इलाने जाने मांडलकड का वो चुनाव जिसको मैं कवर करने गया था उसको पर पहली बार विवेक धाकर कुमिदवार बनाए गए थे कॉंगर्स फार्टी के डॉक्टर सीपी जूशी उस समय पूरा केंपेन कर रहे थे जूशी नहीं विवेक धाकर को टिक्र दिया था और इसके टिक्र दिया था कि यूद कॉंग्रेस में बहुत काम विवेक धाकर ने किया और एक पड़े लिखे नोजवान के तरु पर कॉर जिदिक तोर पर एसी चती है क्योंकि बहुत युवा चैरे के तोर पर उनको उनकी चाती रही और ऐसे में उनका दुगदाई परीके से उनका इसनसार से चला जाना ये अपने आपने बहुत ही शौकिंग नोजवा है पुरे प्रदेश के लिए पुरे देश-प्रदेश के किनाते काफी अच्छा काम भी इनोंने किया था युवाओं के बीच में पाकड़ इनकी रही और मैंने जैसे कहा कि एक अच्छे इंसान के तौर पर इनको दिखा गया जब भी मिलते थे और राहूल गांदी मुझे भी दिखान है कि राहूल गांदी की भारे जोड़ो यात और पूरी तरह वो कॉंग्रेश में रचे बसे लिटर के तौर पर युवा नेता के तौर पर उनकी शवीथी यूथ कॉंग्रेश की राश्टी टीम में उनने काम किया उनको दॉक्तर सी पी जोशी मुझा भी धिखान है कि उन्हें सब सब पहली बार उनकी नाम का रेकमें और समाज पे क्या बीतर ही होगी है तो उस परिवार को इश्वर होसला बढ़ाए धांडस मनदा है कि इस संकट की घड़ी में परमपिता उनको आए तरह से का आ जाये तो उनको होसला करे उनको पुरी परिवार को लेकिन वाकई में भिलवाडा ही नहीं पूरी देश की पूर और जैसा बोलते थे और जैसा मैंने का कि कॉन्वेंट शिक्षित रहे थे पर बहुत अगरी पर एकलोमिक्स पर अच्छी पर रही बढ़ा अच्छा उनका एक व्यावार कुशल रेक्टित उनका रहा नेकदिल इनसान के तौर पर राजिती में इस तरह का व्यक्ति जादा नहीं चलता यह बात भी सही लेकि उन्होंने बहुत अपनी राजिती सरलता के साथ आगे बढ़ाई बहुत सहज सरल रहे और यह पूरे का जा सकता है ऐसी ख़बर है जिसको लेकर हम यह कह सकते हैं कि अपने आप में उस परिवार के लिए बहुत ही गड़ी जो है वह बहु भी जाना जत्रा है योगेशी दुबारा आपसे जानकारी लेंगे फिलहाल के लिए आपका बहुत शुक्रिया